Good morning friends, चलिए आज हम बात करेंगे कि आधार कार्ड को हम अपने mobile से किस तरीके से डाउनलोड करें। अगर आपका आधार कार्ड खो गया है या गायब हो गया है, नहीं मिल रहा है, आपको अर्जेंट है, आप कहीं रास्ते में अगर फंसे हैं तो आप किस तरीके से अपने mobile से तुरंत आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपके आधार कार्ड के साथ अगर आपका mobile नंबर रजिस्टर्ड है तो आप बिल्कुल आसानी से कुछ स्टेप को फॉलो करते हुए आप आधार कार्ड को इंस्टेंटली अपने mobile में डाउनलोड कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको U I D A I के ऑफिशियल वेबसाइट पे इस तरीके से यहाँ पे आ जाना है। तो आपके सामने इस तरीके से mobile ओपन हो जाता है। यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे ऊपर गेट आधार का एक ऑप्शन मिल जाता है आपको, और यहाँ पे आपको एक download aadhaar का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। फिर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो यहाँ पे फिर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है download aadhaar का, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस पर हमको सिंपली क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले आपको आधार नंबर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, फिर इनरोलमेंट आईडी से या फिर वर्चुअल आईडी से। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल लेता हूँ। ये जो कैप्चा दिया हुआ है, कैप्चा आपको सेम यहाँ फिल कर लेना है। फिर सेंड ओ टी पी पे आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं सब चीज़ें फिल कर लेता हूँ। तो इस तरीके से कैप्चा फिल कर लेने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे सेंड ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं ओ टी पी यहाँ पे mobile नंबर पर सेंड कर दिया गया है और ओ टी पी आ गया। इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे आपको ओ टी पी कर देना है पेस्ट, और फिर आपको यहाँ पे वेरीफाई एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए हम वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक कर लेते हैं। तो कुछ ही देर में आपका ये देख सकते हैं यहाँ पे congratulations your Aadhaar card has been successfully download यहाँ पे हो चुका है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका आधार कार्ड डाउनलोड होता है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है, जिसमें आपको आठ अंक तक आपको पासवर्ड फिल करना होता है, जिसमें आपका जो नाम होता है, आपके नाम का फर्स्ट चार लेटर कैपिटल में लिखना होता है, और फिर आपका डेट ऑफ बर्थ में जो ईयर होता है वो आपको यहाँ पे लिखना होता है। जहाँ पे आप ईयर देख सकते हैं नाइनटीन एट्टी नाइन, और अगर यहाँ पे नाम यहाँ पे अनीस लिखा है तो A N I S nineteen eighty nine ये आपका पासवर्ड हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपका जो नाम का फोर लेटर कैपिटल में लेना है और बिना स्पेस दिए हुए आपको ईयर भी इस तरीके से लिख लेना है, वो आपका पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कि डाउनलोड होके कहाँ पे आया है। तो इसको मैं फिर अपने फाइल में आ जाता हूँ और फिर यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे डाउनलोड पे आ जाता हूँ और फिर यहाँ पे ई आधार का आप देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरीके से ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है। तो चलिए यहाँ आप देख सकते हैं पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। तो मैं चलिए पासवर्ड यहाँ पे डाल लेता हूँ और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपका डाउनलोड हो जाता है mobile में। तो बिल्कुल इजी है, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आगे भी मैं अपने चैनल पर लाता रहूँगा। धन्यवाद।